दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि HDFC Bank के क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को आप कैश में कैसे रिडीम करेंगे, ठीक है? इसके लिए आपको क्या करना है, अपने HDFC Bank की एप्लीकेशन को ओपन करना है, इसे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का जो इंटरफेस आएगा, ठीक है? यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए लेफ्ट कॉर्नर में मेन्यू का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टिक करना है आपको। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। होम के नीचे देखिए पे का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। मनी ट्रांसफर के नीचे देखिए कार्ड्स का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टिक करना है आपको। अब आपके सामने दोनों कार्ड आ गए, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड, ठीक है। तो सबसे ऊपर देखिए क्रेडिट कार्ड, अगर हमारे पास दो क्रेडिट कार्ड है तो दो क्रेडिट कार्ड शो करेंगे, मेरे पास एक ही क्रेडिट कार्ड है तो एक ही क्रेडिट कार्ड शो करा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एरो बना हुआ है, इस पर टिक करेंगे। इसके बाद देखिए आपके कार्ड की सारी डिटेल आ जाएगी। सबसे नीचे देखिए रिवॉर्ड पॉइंट में, रिवॉर्ड पॉइंट वाले सेक्शन में आना है आपको। तीन हज़ार आठ सौ छियासठ, लगभग अड़तीस सौ के आसपास हमारे पास रिवॉर्ड पॉइंट हैं। लास्ट मंथ हमारे लगभग उनतीस सौ थे और इस मंथ हमें नौ सौ कुछ रिवॉर्ड पॉइंट मिले हैं, ठीक है। टोटल हमारे अड़तीस सौ रिवॉर्ड पॉइंट हो गए, ठीक है। अब हम इसे रिडीम करेंगे। रिडीम करने के लिए नीचे आना है हमें। सबसे नीचे देखिए रिडीम रिवॉर्ड पॉइंट, ठीक है, इस पर टिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, you will be moved securely to reward point redemption website, ठीक है। यानी कि आप डायरेक्ट यहाँ से मूव कर जाएंगे रिवॉर्ड पॉइंट वाली वेबसाइट पे। You will be log out of HDFC Bank mobile banking app, ठीक है। कंफर्म करते ही आपकी जो एप्लीकेशन है यहाँ से लॉग आउट हो जाएगी और आप डायरेक्ट रिवॉर्ड पॉइंट की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। तो मैं कंफर्म पे टिक करता हूँ। तो वहाँ से हम लॉग आउट हो चुके हैं, डायरेक्ट हम वेबसाइट पर आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे कार्ड की डिटेल आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट, जो कि उनतीस सौ अड़तालीस आ रहे हैं, ठीक है। जबकि हम अपने रिवॉर्ड पॉइंट चेक कर रहे थे तो लगभग अड़तीस सौ के आसपास आ रहे थे। तो देखिए मेरे पास जो इस महीने का जो मैसेज आया था, जो कि एक दो दिन पहले का आया था, नौ सौ सत्रह रिवॉर्ड पॉइंट थे। अभी नौ सौ सत्रह रिवॉर्ड पॉइंट हमारे रिडीम में इसलिए यहाँ पे ऐड नहीं हुए हैं क्योंकि लगभग जब हमारे को रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है तो लगभग एक हफ्ते का टाइम लगता है, उसके बाद आप उसे रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे लास्ट मंथ के जो रिवॉर्ड पॉइंट थे वो मैं अभी रिडीम कर रहा हूँ। ये जो नौ सौ सत्रह रिवॉर्ड पॉइंट है ये लगभग मैं एक हफ्ते बाद भी रिडीम कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट हमारे उनतीस सौ अड़तालीस आ रहे हैं। अब सबसे नीचे देखिए चार ऑप्शन आ रहे हैं, product and voucher, insta voucher, cash और एयर माइल्स, ठीक है। तो हमें रिवॉर्ड पॉइंट को कैश में रिडीम करना है तो मैं कैश वाले ऑप्शन पर टिक करूँगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ready to redeem cash, available point है हमारे उनतीस सौ अड़तालीस और अगर मैं इन्हें कन्वर्ट करूंगा तो हमें पूरे उनतीस सौ अड़तालीस रुपये ही मिलेंगे, ठीक है। इंडियन करेंसी के हिसाब से देखिए उनतीस सौ अड़तालीस रुपये लिखा हुआ है, ठीक है। यानी कि एक पॉइंट का हमें एक रुपया मिलता है। जबकि इसके अलावा और भी बहुत सारे कार्ड होते हैं जिनमें क्या होता है भाई, हमें एक पॉइंट के बदले पच्चीस पैसे, पचास पैसे या फिर पचहत्तर पैसे मिलते हैं, ठीक है। इवन अगर आप HDFC Bank के बहुत सारे क्रेडिट कार्ड देखते हैं तो एक पॉइंट के बदले पचास पैसे मिलते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे पास है HDFC Bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड, जिसमें मेरे को और भी बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं जो मैं आपको भी आगे जाके बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है आपको। तो यहाँ पे देखिए बता रखा है यहाँ पे अवेलेबल पॉइंट हमारे पास उनतीस सौ अड़तालीस हैं, जो कि कन्वर्ट करेंगे तो उनतीस सौ अड़तालीस ही होंगे, ठीक है। अब नीचे पूछा जा रहा है कि हमें कितने पॉइंट रिडीम करने हैं, तो मैंने पूरे के पूरे यहाँ पे डाल दिया उनतीस सौ अड़तालीस पॉइंट मेरे को रिडीम करने हैं, तो मैं प्रोसीड पे टिक करूँगा। तो देखिए यहाँ पे अमाउंट भी हमारा शो हो गया, ठीक है, उनतीस सौ अड़तालीस रुपये। अब मैं प्रोसीड पे वापस से टिक करूँगा तो यहाँ पे इसकी समरी आ रही है, एक तरह से सबको समझा रखा है। देखिए card number, current available point आपके कितने हैं, रिडीम आप कितना करना चाहते हैं, ठीक है। और इसके बाद हमें कन्वर्ट करके कितने रुपए मिलेंगे यहाँ पे शो रखा है। तो ड्यूरिंग द सेटलमेंट पे आपको टिक करना है और नीचे रिडीम नाउ पे टिक करना है।
तो एक बार वहाँ पे यहाँ से कंफर्मेशन मांगी जा रही है, confirm cash redemption order, are you sure, तो हमें कंफर्म करना है। कंफर्म कर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ गया your cash redemption request for rupees two nine four eight is taken up to processing, ठीक है। योर ऑर्डर नंबर, हमें एक ऑर्डर नंबर मिल जाएगा, ये ट्रैकिंग के लिए होता है। इसके अलावा अगर आपको इससे पहले की हिस्ट्री चेक करनी है तो सबसे ऊपर देखिए राइट कॉर्नर में थ्री लाइन बनी हुई है, इस पर टिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। माई रिवॉर्ड वाले सेक्शन में जाना है आपको। यहाँ पे देखिए view reward history, spend promo detail, तो व्यू रिवॉर्ड हिस्ट्री पे टिक करके आप अपनी पुरानी हिस्ट्री भी चेक कर सकते हैं कि आपने कब कितने रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर रखा है। और देखिए मेरे पास HDFC Bank की तरफ से एसएमएस भी आ चुका है जो लगभग 10 मिनट के बाद ही आ गया था। Received your request for cashback of rupees two nine four eight from the redemption of two nine four eight point, ठीक है, on HDFC Bank credit card, यानी कि HDFC Bank के जो क्रेडिट कार्ड से आपने रिवॉर्ड पॉइंट रिडीम करे हैं वो कंफर्मेशन हो चुकी है। लगभग दो दिन का समय लगेगा। आपके क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट होती है उसमें आपके उनतीस सौ अड़तालीस रुपये ऐड कर दिए जाएंगे, ठीक है, यानी कि लिमिट में ऐड हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों।
आप
तो ये था तरीका हमारे HDFC Bank के क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को कैश में रिडीम करने का, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्टेप थे, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, इसी स्टेप को हमें फॉलो करना है।
आपको ऐसे
साथ ही आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूं, अगर आपके पास HDFC Bank का कोई भी क्रेडिट कार्ड है तो आप उसको कन्वर्ट कर लीजिए अपने HDFC Bank Millennia credit card के अंदर। मेरे पास भी यही कार्ड है। इसके अंदर क्या बेनिफिट है, देखिए मेरी एक लाख की लिमिट है, अगर मैं हर महीने एक लाख रुपए की लिमिट यूज़ कर लेता हूँ तो मेरे को पूरे एक हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं, और अगर मैं उन्हें कन्वर्ट करता हूँ तो मेरे को एक हज़ार रुपये मिलते हैं। प्लस इस कार्ड पर एक बहुत अच्छी स्कीम और है जिसके ऊपर भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। मेरे को हर तीन महीने के अंदर एक हज़ार रुपये का वाउचर मिलता है, जिसको मैं अमेजोन, फ्लिपकार्ट, बिग बास्केट कहीं पर भी यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। जबकि इसके अलावा मेरे पास और भी क्रेडिट कार्ड थे HDFC Bank के पहले, लेकिन उसमें क्या होता था, मेरे को एक लाख के बदले एक हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट मिलते थे, लेकिन जब मैं उन्हें कन्वर्ट करता था तो मेरे को कभी उसमें सात सौ रुपये मिलते थे।
एक लाख।
इससे पहले एक कार्ड था उसमें केवल पाँच सौ रुपये मिलते थे। इसके अलावा मेरे पास आई सी आई बैंक, एस बी आई बैंक और एक्सिस बैंक, बहुत सारे क्रेडिट कार्ड हैं, सब में मेरे को यही दिक्कत आती है, रिवॉर्ड पॉइंट के बदले मेरे को प्रॉपर अमाउंट नहीं मिल पाता, यानी कि एक पॉइंट के बदले मेरे को कभी पचास पैसे मिलते हैं, कभी पचहत्तर पैसे मिलते हैं, कभी पच्चीस पैसे मिलते हैं। लेकिन इस वाले कार्ड के अंदर मेरे को एक पॉइंट के बदले पूरा एक रुपया मिलता है। जैसे कि देखिए स्क्रीन पे शो भी हो रखा है कि जितने आपके पास पॉइंट हैं उतने ही रुपये आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास इस कार्ड के अलावा कोई और क्रेडिट कार्ड है तो आप इस कार्ड को कन्वर्ट जरूर कर लीजिएगा। इस कार्ड का नाम है HDFC Bank Millennia credit card, ठीक है। अगर आपके पास ये कार्ड नहीं है तो इसको ऑनलाइन अप्लाई करने का भी तरीका मैंने बता रखा है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। मेक श्योर आपको HDFC Bank credit card के रिवॉर्ड पॉइंट को कैश में रिडीम करने का तरीका समझ में आ गया होगा। बाकी आपको इससे रिलेटेड किसी भी तरह की क्वेरी है तो आप मुझसे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video, subscribe this channel.